शुरू करते हैं सर पोस्ट मार्केट एनालिसिस। पहले चलते हैं यहाँ पे निफ्टी सेलेक्ट कर लेते हैं। निफ्टी पे हम सारी काम करते हैं, निफ्टी को ही देखेंगे। आज के लेवल्स, बहुत सारे लेवल्स बने। सुबह सुबह बढ़िया मूव भी आया, अभी बंद। लेवल्स हटाते हैं, रिप्ले मोड में चलते हैं। यहाँ पे भी बैक टेस्टर में चलते हैं। निफ्टी इलेवन जुलाई की एक्सपायरी, दस जुलाई का डेट, नौ पंद्रह। प्री ओपनिंग में देखते हैं क्या हुआ। प्री ओपनिंग का डाटा क्या बोल रहा है, ट्वेंटी सेवन पॉइंट्स अप खुली है, सपोर्ट काफी दूर है, रेजिस्टेंस भी काफी दूर है, कहाँ पे है पता नहीं, पर कहीं है। तो यहाँ पे पहला ट्रेड क्या कर सकते हैं वो भी नहीं पता, लेकिन यहाँ पे एल टी पी सी देख के आप चाहें तो चार पाँच पॉइंट दस पॉइंट के लिए पुट साइड में एंट्री कर सकते हैं, जैसे मौका मिले। दस बज के सोलह मिनट जहाँ पे पहला टिक हमको डाटा मिलता है, चार सौ पचास पे रेजिस्टेंस दिखेगा आपको, यहाँ पे चार सौ पचास पे दिखेगा, चार सौ पे सपोर्ट दिखेगा, सपोर्ट यहाँ पे चार सौ पे दिखेगा, रेजिस्टेंस यहाँ पे चार सौ पचास पे क्यों नहीं है? पहला क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए कि ये यहाँ पे चार सौ पे क्यों दिखा रहा है सपोर्ट, और रेजिस्टेंस सेम है चार सौ पचास पे हंड्रेड परसेंट ओ आई चेंज यहाँ पे भी है, यहाँ पे रेजिस्टेंस तो चार सौ पचास पे दिखा रहा है लेकिन सपोर्ट चार सौ पे दिखा रहा है। उसका कारण क्या है, हम लोग सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। रेजिस्टेंस के लिए जितने भी रेड बॉक्स हैं हंड्रेड परसेंट जो भी है उसको मार्क करो, और इस वाले प्राइस से जो सबसे नज़दीक है वो वाला स्ट्राइक प्राइस आपका रेजिस्टेंस होता है। यहाँ पे सबसे नज़दीक कौन सा है, 450। सिमिलरली सपोर्ट के लिए ग्रीन बॉक्स मार्क कर लिया, सबसे नज़दीक कौन सा है, सबसे नज़दीक जो है वो आपका सपोर्ट होगा। यहाँ पे 412 पे चल रही है मार्केट, 400 सबसे ज़्यादा नज़दीक है, 450 नहीं है। तो शुरुआत हुई है रेजिस्टेंस की 450 पे, सपोर्ट की 400, मैक्सिमम ओ आई चेन 450 पे। 450 के रेजिस्टेंस से पुट बाइंग किया जा सकता है या नहीं वो पता करेंगे हम लोग नौ बज के तीस मिनट के बाद। नाइन थर्टी, नाइन थर्टी पे 400 पे आ गया, रेजिस्टेंस 450 पे था, वहां से 400 पे आ गया। और स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, ये स्ट्रॉन्ग नॉर्मल वाला नहीं है, स्ट्रॉन्ग वाला है। तो चार सौ सॉरी चौबीस हजार पाँच सौ पे यहाँ पे सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास बहुत वॉल्यूम है, नाइन्टी परसेंट ओ आई है। तो एक बार परसेंटेज देखेंगे इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग क्या है। सपोर्ट 400 पे volume O and O I change के कारण से नीचे में कोई वीकनेस है या नहीं वो भी देखेंगे, क्योंकि टॉप पे तो नहीं है। तो रेजिस्टेंस टॉप पे जा सकता है या नहीं पहले वेरीफाई करते हैं, एक एक करके देखते हैं, ज़्यादा आसान रहेगा। ओ आई डिक्रीजिंग है, नब्बे परसेंट है, जो हाईएस्ट था वो डिक्रीजिंग है, ओ आई चेंज भी डिक्रीजिंग है, वॉल्यूम भी डिक्रीजिंग है, रेजिस्टेंस स्ट्रॉन्ग। सपोर्ट, सपोर्ट नीचे की साइड में देखते हैं क्या वीकनेस है। वॉल्यूम डिक्रीज होकर थोड़ा सा इंक्रीज हुआ था, दोबारा से डिक्रीज हो रहा है, तो अभी तो चांसेस नहीं बना रहा है। ओ आई जरूर इंक्रीज हो रहा है, ओ आई चेंज कभी था कितने परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट वहां से। सपोर्ट रेजिस्टेंस दोनों स्ट्रॉन्ग, सपोर्ट से कॉल, रेजिस्टेंस से पुट का सिचुएशन है। अब यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे हम लोग। नाइन थर्टी पे यही है अपने पास, यही दो लेवल्स आ रहे हैं। मार्केट क्या है, थोड़ा सा बेरिश है। कैसे पता चला, तो ये सेवेंटी फाइव परसेंट राइटिंग सिर्फ कॉल साइड में हुई है, सिर्फ नहीं मतलब seventy five percent writing call side में हुई है, ट्वेंटी फाइव परसेंट पुट side में राइटिंग है। ओ आई चेंज का हम लोग परसेंटेज यहाँ पे दिखा रहे हैं। ठीक है, हमारी प्रायोरिटी क्या रहेगी, पुट लेना। कहाँ से, तो पहले तो चार सौ के रेंज। अब देखते हैं मार्केट कहाँ पे है। ट्वेंटी सेवन थर्टी की कैंडल्स यहाँ तक गई थी, बहुत अर्ली है और लेवल पे भी, लेवल से काफी दूर क्लोजिंग हुई, तो टॉप पे जाती है तो मौका बनेगा। पुट का ट्रेड तो है, लेकिन ऊपर से एक कैंडल भी नहीं गई, ऊपर तक गई नहीं, नीचे आ गई। यहाँ पे एक मौका बन सकता था, लेकिन वो टच करके जस्ट आ गई थी। ये दूसरी टच की थी, ये तीसरी भी लगभग टच करने गई थी, वहां से वापस आ गई। बहुत अर्ली था, ये ट्रेड बनता नहीं। अब नीचे क्लोजिंग दिया है इसने दस बज नौ बज के पैंतालीस मिनट पे डाटा देखते हैं। Nine forty five, nine forty five पे सपोर्ट रेजिस्टेंस दोनों स्ट्रांग है। क्या सपोर्ट में कोई वीकनेस है? तो नहीं है, अभी तो नहीं है। नीचे के और लेवल से नीचे क्लोजिंग दी है, तो यहाँ पे कॉल तो अभी अवॉइड करना चाहिए। उसके साथ साथ नीचे वाला स्ट्राइक प्राइस बेरिश नहीं है, तो कॉल तो बनता है, लेकिन अगर ऊपर जाती है तो कैंडल ऊपर गई, काफी ऊपर जाके क्लोज। इस कैंडल के रनिंग में ले सकते थे, लेकिन वो सबके लिए नहीं होता। दूसरी कैंडल आई, नीचे आई और लेवल के आसपास क्लोजिंग दी है। 951 पे अब डाटा देखते हैं। 951 पे क्या सपोर्ट में कोई वीकनेस क्रिएट हो रही है? अभी ऐसा तो नहीं दिख रहा है। वॉल्यूम बढ़ रही है, वॉल्यूम थोड़ा बढ़ना शुरू हुआ है, ओ आई डिक्रीज हो रहा है, ओ आई चेंज डिक्रीजिंग ही है। नीचे वाला स्ट्राइक प्राइस क्या बेरिश है? हाँ ये बेरिश है और काफ़ी बेरिश है। तो यहाँ पे कॉल तो बनता है, लेकिन एसएल जाने के चांसेस भी बनते हैं इसमें, काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं आपके एसएल जाने के। मार्केट काफ़ी बेरिश है, एक रेड फ्लैग वो, दूसरी मार्केट पहली बार ही आया था, नीचे क्लोज किया था, दूसरा ऊपर गया और दूसरी बार फिर से नीचे आने की कोशिश करी। तीसरी बात 350 वाला काफ़ी बेरिश है। इनफैक्ट ये कॉल का ट्रेड नहीं करना चाहिए, फिर भी दिखाने। और दूसरी और, और एक और बात क्या है, ये 83% हो गया और इंक्रीज ही हो रहे हैं, तो ये इस साइज आने के चांसेस पूरे पूरे हैं। अगली कैंडल फिर से लेवल पे ही है, डाटा फिर देखेंगे। 954, 954 पे क्या सपोर्ट में कोई वीकनेस बन रही है? अभी तक तो नहीं बन रही है। क्या 350 वाला बुलिश हो रहा है? नहीं हो रहा है, बेरिश ही है। अभी भी एसएल जाने के चांसेस बन रहे हैं और यहाँ पे एसएल जाता है। पुट का ट्रेड बनता था क्या? नहीं बनता। पुट का ट्रेड नहीं बनता था। क्यों नहीं बनता था? क्योंकि नीचे अभी सपोर्ट की कोई वीकनेस है नहीं, लेकिन मार्केट नीचे आ गई तो लेवल ड्रॉ करना पड़ेगा। यहाँ मार्केट रिट्रेस करने आई थी, क्या यहाँ पे पुट का ट्रेड बनता था? दस बज के तीन मिनट पे देखते हैं, सपोर्ट में कोई वीकनेस है नहीं। 200 पे भी देखते हैं, वहां पे भी नहीं है। 350 वाला बेरिश था और काफी बेरिश हो गया है, तो अभी सपोर्ट अलाउ नहीं कर रहा है। सपोर्ट अभी भी 400 पे बना हुआ है, वो कोशिश करेगा रोकने की मार्केट को, लेकिन मार्केट काफी बेरिश हो रहा है, तो यहाँ पे पुट का ट्रेड काफी रिस्की रहेगा। इनफैक्ट बनता नहीं है, टारगेट भले ही मिल जाए, लेकिन लॉजिकली पुट का ट्रेड बनता नहीं है जब तक रेजिस्टेंस सॉरी सपोर्ट नीचे की तरफ आए ना। तो यहाँ पे हम लोगों ने तो लिया था, वो थोड़ा एक्सपीरियंस से आएगा, लेकिन अभी ये ट्रेड अलाउड नहीं है। मार्केट नीचे आई, उससे भी नीचे आ गई, कहाँ तक आ गई? तो 350 से नीचे, 300 के सपोर्ट से भी नीचे आ गई। उसको भी ड्रॉ करते हैं, कितने बजे मार्केट नीचे आया? तो ये आया दस बज के नौ मिनट, दस बज के नौ मिनट पे। सपोर्ट में अभी तक वीकनेस नहीं है, 90% है। यहाँ पे सपोर्ट शिफ्ट हो सकती है, हुई नहीं है अभी तक, ये हो सकती है। ओ आई अभी इंक्रीज भी नहीं हो रहा है, उस परसेंटेज इसके इंक्रीजिंग भी नहीं है। कॉल का ट्रेड बनता है, लेकिन क्या चाहिए हमको? 3 लेवल से ऊपर चाहिए। दूसरी बात 300 वाला बुलिश चाहिए, जो कि नहीं है यहाँ। अभी मार्केट 300 से भी नीचे जा सकती है। कैंडल ऊपर आई थी, क्या यहाँ से कॉल बनता था? दस बज के बारह मिनट पे देख, सपोर्ट की वीकनेस अब बनने लगी है 350 300 पे, ए परसेंटेज इंक्रीज होने लगे हैं, वॉल्यूम काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज हो रहा है, लेकिन अभी 60% पे ही है, इंक्रीज तो हो रहा है। 300 वाला स्ट्राइक प्राइस देखते हैं, काफ़ी बेरिश है, तो यह कॉल का ट्रेड नहीं बनता। इनफैक्ट अब पुट का ट्रेड थोड़ा कम रिस्क हो गया है, अगर नीचे आती है तो कम पुट का ट्रेड किया जा सकता था।
आई तो नीचे, लेकिन काफ़ी नीचे, एक ही कैंडल में काफ़ी नीचे आ गई, तो वहाँ पे एंट्री करने का कोई मौका नहीं। फिर से अब नए लाइन ड्रॉ कर रहे हैं हम लोग। अब 250 के सपोर्ट को ड्रॉ, 250 के सपोर्ट को ड्रॉ कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मार्केट नीचे आ गई। कितने बजे आई? तो दस बज के इक्कीस मिनट पे, दस इक्कीस पे तीन सौ पचास पे शिफ्ट हुआ है अभी तक, तीन सौ पे भी नहीं हुआ है। और अगला तीन मिनट भी देखते हैं जो कैंडल की क्लोजिंग हुई, काफ़ी नीचे आ गया। अब देखिए यहाँ बहुत सारा, बहुत लोगों को डाउट रहता है ये 133 कैसे हो गया, ये क्योंकि मैक्सिमम हाईएस्ट है, मार्केट यहाँ पे है। हम लोग क्या करते हैं, ये इसको एटीएम मानते हैं, जहाँ पे हमारा स्पॉट प्राइस चल रहा है उसके आजू बाजू ऊपर नीचे एटीएम होता है। हम लोग वन इन द मनी, ये पुट के लिए इन द मनी है, यहाँ से देखने की कोशिश करते हैं क्योंकि सपोर्ट नीचे से ही दिया जा सकता है, सपोर्ट नीचे ही रहता है, रेजिस्टेंस ऊपर रहता है। सिमिलरली रेजिस्टेंस यहाँ से देखा जाएगा। अब इस स्ट्राइक प्राइस से ये एक्सक्लूड हो गया है, उसकी काउंटिंग नहीं चल रही है। इनमें से जो भी मैक्सिमम रहेगा वो हंड्रेड परसेंट होगा, जो कि ये है। उसके और उसके कंपैरिजन में अब सारे इन सभी के परसेंटेज आते हैं, जिसके कारण से वो हंड्रेड से ऊपर आ रहा है। हंड्रेड से ऊपर क्यों आ रहा है? क्योंकि वो नंबर फोर्टी फाइव से ज़्यादा है, सिक्सटी मिलियन ज़्यादा होता है फोर्टी फाइव से, लेकिन वो अब सीन में ही नहीं है, सपोर्ट बनाने के लायक ही नहीं है, मार्केट उसको छोड़ के आ चुकी है, इसके कारण से उसका परसेंटेज ज़्यादा है। तीन सौ पे शिफ्ट हुआ है सपोर्ट, लेकिन जब तक ये हंड्रेड के ऊपर है मार्केट दोबारा ऊपर जाने की कोशिश कर सकता है। अभी के लिए लेवल भी नहीं है। यहाँ पे एक रिजेक्शन आया है, कितने बजे? दस बज के चौबीस मिनट पे। दस बज के चौबीस मिनट पे वही तीन सौ का सपोर्ट, तीन सौ पे सपोर्ट शिफ्ट हुआ है, दो सौ पचास के सपोर्ट से मार्केट ने रिजेक्ट किया। रिएक्ट करने का मौका है नहीं हमारे पास और बेरिश काफ़ी चल रहा है, तो यहाँ पे भी कोई ट्रेड नहीं बनेगा। दूसरी कैंडल नीचे आई और लेवल के आसपास क्लोजिंग दी है दस बज के सत्ताईस मिनट। दस बज के सत्ताईस मिनट में परसेंटेज डिक्रीज हो रहा है। इसके अलावा कहीं और नीचे इंक्रीज हो रहा है क्या? मार्केट कहाँ पे है? तो two thirty nine, two thirty nine, two fifty का सपोर्ट है। अगर 200 वाला स्ट्राइक प्राइस बेरिश नहीं है तो यहाँ से कॉल लिया जा सकता है, लेकिन ये भयंकर बेरिश है, काफ़ी बेरिश। कॉल तो यहाँ पे भी नहीं बनता है। पुट क्यों नहीं बन रहा है? क्योंकि सपोर्ट इसके नीचे है नहीं शिफ्ट होने वाला, तो यहाँ पे कॉल बनता है लेकिन कॉल अलाउड नहीं है। नीचे वाला स्ट्राइक प्राइस काफ़ी बेरिश। अगला कैंडल फिर से नीचे आ गई, कौन सा? तो 200 के नीचे, 250 के नीचे आ गई। 1033 ये लेवल पे आई है 200 के सपोर्ट पे। 1033 देखते हैं आप, 1033 पे 300 का सपोर्ट है, ये परसेंटेज डिक्रीज हुआ है, 100 से ऊपर अभी भी है, तो एक चांसेस है मार्केट के ऊपर जाने के। नीचे कहीं पे कोई वीकनेस खास दिख नहीं रही है। एक बार 200 के सपोर्ट पे आई है तो 150 वाला स्ट्राइक प्राइस पहले देखते हैं, क्या ये कॉल लेने के लिए अलाउ कर रहा है? तो ये भी नहीं कर रहा है अभी तक, ये भी काफ़ी बेरिश है, ये अलाउ नहीं कर रहा है। 200 वाला देखते हैं, वो भी नहीं कर रहा है, तो यहाँ से भी कॉल नहीं बनता, यहाँ से भी कॉल नहीं बनता है। अगले कैंडल और नीचे आ गई। हम लोग 200 के सपोर्ट ऑलरेडी ड्रॉ कर चुके हैं, अब 150 के सपोर्ट ड्रॉ कर रहे हैं।
मार्केट बेरिश है, गिरती चली जा रही है, लेकिन सपोर्ट हिला नहीं है अभी तक। आई मीन सपोर्ट और नीचे नहीं आया है, 300 तक ही आया है। फिर से 100 से ऊपर परसेंटेज 141, 131, 200 का सपोर्ट दिख रहा है, क्योंकि ये सारे स्ट्राइक प्राइस अब इंक्लूड नहीं हो रहे हैं, मार्केट इससे के रेंज से नीचे आ चुकी है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, अगर ये परसेंटेज 100 से डाउन हो जाते हैं, ये दोनों 100 से डाउन हो जाते हैं, तो प्रॉपर सपोर्ट हमारा 200 का होगा, जिसकी वीकनेस कहाँ पे है, 24,000 पे। मार्केट कहाँ तक, तो 100 के सपोर्ट तक आ सकती है, जब तक ये वॉल्यूम भी ना शिफ्ट हो जाए। हम लोगों ने 100 का सपोर्ट अभी तक ड्रॉ नहीं करा है, 100 का सपोर्ट ड्रॉ करके देखते हैं। 108 का लेवल आ रहा है। मार्केट हमको सेफ ट्रेड कहाँ देगी, तो 108 से, जहाँ से कॉल का ट्रेड किया जा सकता है। पुट का ट्रेड अभी भी नहीं किया जा सकता। 108 नहीं आया। अब यहाँ से रिजेक्शन मिला है 150 वाले से, लेकिन कैंडल काफ़ी ऊपर जाके क्लोजिंग दिया है। 3 मिनट का कैंडल है, फिर भी काफ़ी ऊपर जाके क्लोजिंग दिया है। Ten thirty nine, ten thirty nine, ten thirty nine, ten, ten thirty nine में 200 का सपोर्ट है, जिसकी वीकनेस नीचे 400 पे बन, 24,000 पे बन रही है, और वो भाई यहाँ पे भी जीरो हुआ है, कोई ठीक है। मार्केट 150 के सपोर्ट से रिजेक्शन ले रही है। 100 वाला अगर बुलिश हो गया है तो बनता था, लेकिन वो भी अभी बेरिश ही है। डीप आया था, थोड़ा सा रिकवर करा था, फिर दोबारा डीप आ गया। लेवल का वेट कर, क्या यहाँ से पुट बनता है। 150 के रेजिस्टेंस पे है मार्केट, दस बज के बयालीस मिनट, 150 के, और ये परसेंटेज अप डाउन हो रहे हैं। मार्केट 200 का सपोर्ट है, उसकी वीकनेस नीचे बढ़ नहीं रही है, क्या 100 पे बढ़ रही है? 100 पे परसेंटेज बढ़ रहा है, वॉल्यूम की परसेंटेज थोड़ा इंक्रीज हुआ है, O I change, O I increase हुआ है, ओ आई चेंज भी इंक्रीज हो रहा है। तो 100 पे सपोर्ट शिफ्ट होने की कोशिश करेगा, लेकिन येलो बॉक्स जब तक आता नहीं है तब तक देखेंगे नहीं। मार्केट 200 के सपोर्ट से वापस जाना चाहिए। अभी 150 के 200 के सपोर्ट पे ही है, 190 हाँ, 200 के सपोर्ट पे, लेकिन नीचे है। तो यहाँ से कॉल बनता था, लेकिन ऊपर क्लोजिंग दे तो इस कैंडल ने ऊपर क्लोजिंग दिया दस पैंतालीस, दस पैंतालीस पे। नीचे की वीकनेस पहले देखते हैं। वॉल्यूम इंक्रीजिंग है, ओ आई इंक्रीजिंग है, ओ आई चेंज इंक्रीजिंग है, ये वीकनेस बनने वाली है, 150 पे वीकनेस बनने वाली है। येलो बॉक्सेस आया नहीं है, मार्केट 200 के सपोर्ट से ऊपर चल रहा है। 150 वाला अगर बुलिश हुआ तो यहाँ पे किया जा सकता है कॉल का ट्रेड, लेकिन वो बेरिश है, तो 150 के सपोर्ट से बनेगा, यहाँ से अब बना। फिर से कैंडल ऊपर जाके क्लोजिंग दी है दस चौवन पे, देखते हैं टेन फिफ्टी फोर पे ये परसेंटेज डाउन हुआ है। अब ये परसेंटेज डाउन हुआ है, Y Y change and volume तीनों डाउन हुए हैं। 200 के सपोर्ट से अब कॉल बनता है। अगर 150 वाला बुलिश हो रहा है तो, अभी नहीं हो रहा है, अभी फ्लैट चल रहा है और लेवल से ऊपर है। अगर रिट्रेसमेंट मिलती है तो फिर देखेंगे, प्लान करेंगे। यहाँ पे रिट्रेसमेंट आया कितने बजे, ग्यारह बजे, ग्यारह बजे 200 का परसेंटेज अब ऊपर चला गया। इनफैक्ट ये सपोर्ट शिफ्ट हो गया क्योंकि मार्केट थोड़ा रिकवर कर गई। यहाँ पे 200 के सपोर्ट पे हम लोग 150 वाला देखते हैं। 150 वाला बेरिश नहीं है, फ्लैट चल रहा है, थोड़ा सा फ्लैट था, डिक्रीज हुआ, फिर दोबारा आ गया। तो यहाँ पे काफी रिस्की हो रहा है, ये कॉल का ट्रेड रिस्की हो रहा है। 150 के सपोर्ट से कॉल का ट्रेड बन सकता है। अब यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन फिर से रिस्की वाला, टारगेट कहाँ तक रहेगा तो 200 का सपोर्ट तक, 20 पॉइंट के एसएल के साथ। सपोर्ट वापस 300 पे शिफ्ट हुआ है मार्केट के मूवमेंट के कारण से। वो भी देखते हैं इसमें एसएल आता है, टारगेट। मार्केट दोबारा से रिट्रेस करने आई है, जिनका मिस हो गया था एक बार देखते हैं। 11-12 पे, 11-12 पे 200 पे फिर से आ गई, ये परसेंटेज डाउन हो गया, नीचे कोई वीकनेस है नहीं।
150 वाला अगर बुलिश है या सॉरी बेरिश नहीं है, जो कि नहीं है, यहाँ पे बुलिश हो रहा है, तो हमारा वो ट्रेड बनता है। तो यहाँ से जो ट्रेड नहीं बना था, अगर ये वाला ट्रेड नहीं बनाया था तो यहाँ पे बनता है और ज़्यादा कॉन्फिडेंस वाला बनता है, पिछले वाले से ज़्यादा कॉन्फिडेंस वाला ट्रेड बनता है। अभी भी कैंडल उसी के आसपास है। 11:18 पे डाटा फिर से एक बार देखेंगे, सिचुएशन कुछ खास चेंज हुआ नहीं है। कॉल का ट्रेड यहाँ पे बनना, इसका टारगेट आया फाइनली 11:33 पे टारगेट आया मार्केट 200 के रेजिस्टेंस पे, मार्केट 200 के रेजिस्टेंस पे आई है। अब देखते हैं 11:50, 11:33 का डाटा। 11:33 के डाटा में कोई कुछ चेंजेस आया है? सपोर्ट 200 का 300 पे वापस जा सकता है क्या? वॉल्यूम डायरेक्ट लगातार डिक्रीज हो रही है, नहीं जा सकता है। मार्केट 250 के 239 पे है। 239 क्या होता है? 200 का रेजिस्टेंस है। क्या यहाँ से पुट लिया जा सकता है? सपोर्ट शिफ्ट हुआ था, ये वाला बेरिश भी है, 250 वाला बेरिश है, सपोर्ट नीचे शिफ्ट भी हुआ है, नीचे कोई वीकनेस नहीं है, तो यहाँ से एक पुट का ट्रेड बनाया जा सकता है। 250 बेरिश होने के कारण से हमारे एसएल जाने के चांसेस कम है। एक पुट का ट्रेड जो लेवल से पहली बार मिला है, लेवल पे ही मार्केट क्लोज हुई है 20 पॉइंट्स का एसएल के। कैंडल अब ऊपर क्लोजिंग दे रही है 11:39 पे। डाटा फिर देखेंगे 11:39 पे क्या कुछ चेंजेस आया है। हम लोगों को चाहिए 250 वाला स्ट्राइक प्राइस, वो अभी भी बेरिश है तो एसएल शायद ना जाए, टारगेट मिल जाए। रेजिस्टेंस भी नीचे की तरफ 300 पे आने की कोशिश कर रहा है, सपोर्ट वापस से ऊपर जाने की कोशिश नहीं कर रहा है, लेकिन यहाँ पे एक बड़ी सी कैंडल बनी, हमारा एसएल चला गया और वो कैंडल ऊपर जाके क्लोजिंग दी है, 250 के सपोर्ट से भी ऊपर जाके क्लोजिंग दी है। तो यहाँ पे भी कोई ट्रेड अब बनेगा नहीं, दोबारा से अब <laughs> नीचे आती है तो देखेंगे। वैसे डाटा कुछ चेंज हुआ था क्या 1151 पे उसको देखते हैं। 1151 पे सपोर्ट स्ट्रॉन्ग बन रहा है 200 का, रेजिस्टेंस आ रहा है 300 पे, रेजिस्टेंस ऊपर से नीचे की तरफ शिफ्टिंग कर रहा है, फिर से ये नीचे आने वाला है, 200 का सपोर्ट स्ट्रॉन्ग बन रहा है, मार्केट 250 के रेजिस्टेंस से थोड़ा सा ऊपर क्लोजिंग दी है। अगर नीचे आती है तो फिर पुट का प्लान करेंगे या 300 के रेजिस्टेंस पे चल जाए तो वो सेफ वाला पुट बन जाएगा। कैंडल आई नीचे लेकिन काफी नीचे आके क्लोज 1154 पे, 1154 पे मार्केट 250 के रेजिस्टेंस पे है, नीचे क्लोजिंग दिया है। 300 वाला स्ट्राइक प्राइस अगर बुलिश नहीं है, ये बेरिश भी नहीं है बुलिश भी नहीं है, तो यहाँ पे पुट का ट्रेड किया जा सकता है। लेवल रिट्रेस करता है तो एंट्री बना सकते हैं, या इस लेवल पे कितने दूर रह गया था तो ये लगभग रह गया था 5 पॉइंट दूर, 5 पॉइंट अगर बफर लेके चलते हैं तो यहाँ पे एक पुट का ट्रेड, नहीं तो रिट्रेसमेंट पे करना है, ज़्यादा बेटर है। लेवल पे आती है, यहाँ पे आ गई, वैसे अगले कैंडल पे आ गई रिट्रेसमेंट। डाटा भी देखेंगे 12 बजे, रेजिस्टेंस नीचे शिफ्ट होने वाला है, 96% हो चुका है, ये वापस ऊपर जा नहीं रहा है। मार्केट 250 के रेजिस्टेंस पे है, 300 वाला स्ट्राइक प्राइस थोड़ा सा बुलिश होने की कोशिश कर रहा था। अब देखते हैं यहाँ पे अगर ये ऊपर क्लोज होती है तो निकल जाना चाहिए, अभी तो नीचे ही है। दोबारा से लेवल पे आई है, टारगेट से दूर रह गई लेकिन लेवल पे आई है दोबारा 1236, 1236 पे डाटा फिर देखेंगे हम लोग। 1236 पे शिफ्टिंग भी हो चुकी है, 300 पे शिफ्टिंग हो गई है, 300 का स्ट्राइक प्राइस देख लेते हैं और दोबारा से फ्लैट चल रहा है, बुलिश नहीं है, तो इस ट्रेड में टारगेट आने चाहिए। अब कैंडल ऊपर क्लोज हो रही है, अब डाउटफुल हो जाता है ना। 1251 पे डाटा देखते हैं, 1251 पे कुछ चेंज हुआ है क्या, ये परसेंटेज एक बार देख लेते हैं, और ठीक ठाक है, इंक्रीजिंग ही है।
और 300 वाला स्ट्राइक प्राइस थोड़ा थोड़ा बुलिश होने की कोशिश कर रहा है, लेकिन रेजिस्टेंस ऊपर शिफ्ट हुआ है, मे बी उसका कारण हो सकता है ये ऊपर जा रहा है। एसएल के पास है या एसएल लेते हैं या टारगेट देंगे। फिर से मार्केट लेवल पे आया, एक बार डाटा फिर देखते हैं हम लोग। इलेवन सॉरी वन फिफ्टीन पे, एक पंद्रह पे। अब तो वॉल्यूम भी आ रहा है, वॉल्यूम भी आ रहा है, O I N O I change भी आ रहे हैं। तीन सौ वाला स्ट्राइक प्राइस देख लेते हैं, थोड़ा सा बुलिश हुआ था फिर फ्लैट हो रहा है, ये थोड़ा डाउटफुल डाउट क्रिएट कर रहा है, लेकिन रेजिस्टेंस की शिफ्टिंग हुई है, सपोर्ट नीचे ही स्ट्रांग बनने वाला है, शायद इसमें टारगेट आ जाए। यहाँ पे फाइनली टारगेट आता है एक बज के इक्यावन। क्या यहाँ से कॉल बनती है वो भी देखेंगे। One fifty one, one fifty one ये परसेंटेज इंक्रीज हुआ है। ये परसेंटेज कहाँ तक चला गया था 83, वहां से कितना है 90 पे आया है, ये इंक्रीज हो रहा है। रेजिस्टेंस ऊपर से शिफ्ट हुआ, कोई दिक्कत नहीं, मार्केट 300 के रेजिस्टेंस से ऊपर नहीं जाएगा। 300 के रेजिस्टेंस पे मिला तो पुट लेंगे, लेकिन अब सपोर्ट भी ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है फिर से। तो 250 के सपोर्ट से कॉल बनता है, इवन 300 के सपोर्ट से भी कॉल बनता है। मार्केट 250 के सपोर्ट पे है, 200 वाला स्ट्राइक प्राइस देख लेंगे, अगर वो बेरिश नहीं है, जो कि नहीं है, तो यहाँ पे हमारे लिए कॉल का ट्रेड भी बनता है। कैंडल नीचे आई है, नीचे भी क्लोजिंग दी है, एक बार डाटा देखेंगे दो बज के तीन मिनट पे, दो बज के तीन मिनट में परसेंटेज डिक्रीज नहीं हुआ है, नाइन्टी परसेंट पे ही है अभी भी। नीचे वाला स्ट्राइक प्राइस क्या बेरिश हो गया है वो देखते हैं, वो भी नहीं हुआ है। तो मार्केट नीचे तो आई है, लेकिन एसएल जाने के अभी भी चांसेस नहीं है। सपोर्ट वापस से तीन सौ पे जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन एसएल चला गया, तो यहाँ पे एग्जिट कर देंगे। अब दो बज के छह मिनट हो गए, नया कोई ट्रेड ढूंढना तो नहीं चाहिए। यहाँ पे नीचे मिलता है अगर 200 के सपोर्ट पे तो फिर देख सकते हैं मार्केट वहीं से एसएल खा के चली गई ऊपर, टारगेट तक गई है दो बज के तीस मिनट, लेकिन हमारा एसएल चला गया। तो कैसा दिन रहा, एक दो तीन चार और इतना फॉल में बस एक ट्रेड, हालांकि यहाँ से पुट था, यहाँ से भी पुट था, एक दो तीन एसएल हुए हैं और दो टारगेट मिले हैं, दो टारगेट तीन एसएल, बड़ी सी फॉल कुछ लोगों ने कैप्चर करा है, हम लोगों ने भी कुछ कुछ ट्रेड करे थे इसमें, लेकिन सारे ट्रेड इसमें किया नहीं जा सकता। ये पहला वाला ट्रेड बिल्कुल नहीं बन रहा था, फिर भी दिखा दिया, ठीक है। तो आज का दिन मार्केट सुबह सुबह अच्छा मूव करा, उसके बाद थोड़ी सी रिकवरी करी और लगभग एक डेढ़ घंटे फिर से एक रेंज बाउंड में चला गया और लास्ट में थोड़ी सी मूवमेंट आई।